So now Indian Railway Finance Corporation Limited IRFC Limited अगर आप देखेंगे तो एक सौ बासठ रुपए पैंतालीस पैसे और हायर साइड से ये स्टॉक बीस परसेंट टूट गया। हायर साइड से बीस परसेंट टूटा है, साढ़े सात आठ परसेंट के आसपास की क्लोजिंग और इसके साथ साथ ऊपर था दस परसेंट के अराउंड, तो हायर साइड से ये स्टॉक टूटा है, बीस परसेंट का आपको discount मिल रहा है, वो भी बजट से पहले। क्या इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर बाई कर लेना चाहिए यहाँ पर, ताकि बजट तक मुझे ये अच्छा खासा प्रॉफिट दे सके ये स्टॉक। तो एक्चुअल में IRFC नहीं बल्कि यहाँ पर rail Vikas Nigam limited, RVNL, IRCON, IRCTC, ये सभी स्टॉक ना, ये सब स्टॉक यहाँ पर टूटते हुए नजर आए। ओवरऑल पीएसयू स्टॉक्स जो है उनके अंदर discount सेल लगी हुई है बजट से पहले, क्योंकि एक फरवरी को बजट है और उससे पहले तीन दिन की छुट्टियां हैं, थ्री डे हॉलीडे है, फ्राइडे सैटरडे संडे, तो उसके चलते भी कहीं ना कहीं एक इम्पैक्ट पड़ा है। बट IRFC के अंदर कल के दिन मैंने आपसे कहा था कि कल के दिन यहां पर बाई करने के लिए नहीं होगा, बाई करने का नहीं होगा, गिरावट गहरा सकती है। वही यहाँ पर आज IRFC के अंदर और बाकी स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला भी है। तो देखिए आज जो गिरावट हुई है साढ़े आठ परसेंट नीचे क्लोजिंग हुई है। आज जो गिरावट हुई है उसके पीछे दो बड़े रीजन, दो बिग रीजन। सबसे पहला था आपका RSI, जो कि मैंने आपसे कहा था कि हाईली ओवरबॉट जोन में है, यहां पर सस्टेन करना आसान नहीं है, नए निवेशक जो है वो फंस जाएंगे। बजट के लिए आप बाय कर रहे हैं, जो करना है वो करिए, बट यहां पर लॉन्ग टर्म पर्पस तो बिल्कुल भी करना ही नहीं है। कल के दिन की राय अगर आपने सही से समझी होगी तो आज उसका आपने बेनिफिट उठाया होगा। पहला यहां पर जो है रीजन RSI, दूसरा यहां पर इरेडा। इरेडा, अब आप कहेंगे इरेडा का इससे क्या लेना देना है। इरेडा के अंदर दस परसेंट से पांच परसेंट सर्किट कर दिया है, सर्किट यहां पर जो है कम हो गया है। ये इसीलिए हुआ क्योंकि लगातार यहाँ पर जो है अपर सर्किट अगर दो दिन लगाता है कोई भी स्टॉक तो उसका सर्किट जो है वो कम कर दिया जाता है। तो अभी तक आठ परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट यहाँ हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही थी, सर्किट हिट नहीं कर रहे थे, सर्किट के साथ क्लोजिंग नहीं हो रही थी। लेकिन जैसे ही सर्किट के साथ क्लोजिंग होने लगी, यहां पर क्या हुआ, सर्किट फिल्टर जो है कर दिया जाता है कम। सो दैट इसकी वजह से यहाँ पर बड़ा यहाँ पर असर पड़ा है। पाँच परसेंट के सर्किट में यहाँ पर कोई ट्रेडिंग नहीं हो सकती, और अगर इरेडा के साथ ये हुआ है तो वो कहीं ना कहीं IRFC के साथ भी यहाँ पर होना है, IRFC के साथ भी यहाँ पर होना था, आपका RVNL के साथ भी ऐसा ही होना था, इरकॉन के अंदर भी ऐसा ही होना था। सो दैट उससे पहले जो बड़े ट्रेडर थे वो प्रॉफिट बुक करते हुए नजर आए। लेकिन यहाँ पर एक स्ट्रेटजी और अपनाई गई है। आज सर्किट यहाँ पर हिट नहीं किया है इस स्टॉक ने, सर्किट हिट किया बट क्लोजिंग नहीं हुई है। ये आप क्या समझ रहे हैं, इसे पोजीशनिंग करी जा रही है ताकि सर्किट यहाँ पर रखा जाए बिग।
बिग सर्किट चाहिए तभी यहाँ पर ट्रेडिंग हो सकती है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो हायर साइड यहाँ पर 193 का लेवल जो है वो यहाँ पर टॉप बन चुका है। जब तक वो लेवल नहीं निकलेगा तब तक यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता। यही चीज़ हुई थी सौ रुपये के अराउंड, ये स्टॉक 93 पर अटक गया था जाकर, वहीं से गिरावट आ गई और जब वो लेवल क्रॉस किया उसके बाद ये स्टॉक देखिए कहाँ पर पहुंचा। ये सारी चीज़ें, लेकिन जब तक टॉप क्रॉस नहीं करेगा तब तक नहीं। बजट के लिए क्या हमें खरीदना चाहिए, इसका आंसर आपको मिल जाएगा लास्ट तक, क्योंकि बहुत कुछ है समझने के लिए। अब आप बजट के लिए बात कर रहे हैं कि बजट में मुझे ये लेकर जाना है, बट मैंने आपसे कल कहा था कि सेलिंग आएगी, एक बार बिकवाली आ जाने दीजिए, ठंडा हो जाने दीजिए आरएसआई, उसके बाद आप बाई कर लीजिएगा। एक और बात अगर आप गौर करेंगे तो डिलीवरी क्वांटिटी जरा देखिए, डिलीवरी पोजीशंस में ये जो कैंडल है ना, ये कैंडल ही बता रहे हैं कि इस स्टॉक के अंदर ना ट्रेडिंग चल रही है। और मैंने आपसे पहले ही कहा ये टारगेटेड स्टॉक है, ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं हुआ है कि यहाँ पर ना इतनी बड़ी तेजी हो जाए इन सब स्टॉक्स के अंदर। ऐसा क्या हो गया अचानक से कि इतनी बड़ी तेजी हो जाए। तो लॉन्ग टर्म के लिए तो बिल्कुल भी खरीदना ही नहीं है। बजट जिस दिन है उसके ही पहले यहाँ पर जो है ना अपना पोजीशन जो है वो क्लियर करने लगे हैं। अदरवाइज एक बार खबर आ जाती है तो उसके बाद सब कुछ अपोजिट होने लगता है। आपको लगता है तेजी आई खबर के बाद, लेकिन मंदी हो जाती है क्योंकि पोजीशन कटने लगती है। और यहाँ पर बता रहा है कि खरीदारी कम ना, यहाँ पर ट्रेडिंग ज़्यादा हो रही है, ट्रेडिंग के लिए ये स्टॉक्स चुने जा रहे हैं, ट्रेडिंग हो रही है और बजट तक आपको कुछ ना कुछ ऐसा ही वॉलेटिलिटी आगे भी देखने को मिलेगी। और जहां तक आप बात करेंगे लॉन्ग टर्म की, आपको लग रहा है कि लॉन्ग टर्म में मुझे खरीद लेना चाहिए, ये तेजी देखकर बहकिए मत, ये बिल्कुल भी मत करिए। आप देखिए आपका जो वैल्यूएशन है ना वही जस्टिफाई नहीं कर रहा है। ऐसा क्या हो गया है? बजट हर साल आता है, हर साल पोजीशनिंग होती ही है, ऐसे में चुने जाते हैं स्टॉक। ये टारगेटेड स्टॉक है, ये टारगेटेड स्टॉक है। आज का नहीं समझा रहा हूँ, काफी टाइम से समझा रहा हूँ, इसने सबको पीछे कर दिया है। बात में आपको लग रहा होगा, लेकिन कहाँ जस्टिफिकेशन है वैल्यूएशन की? आप यहाँ पर हायर साइड इतना महंगे पर खरीद लोगे, आप कहाँ पर बेचोगे, ये सबसे बड़ी बात आ जाती है। कहाँ बेचोगे तुम? यहाँ पर यही तो सबसे बड़ी बात है। महंगे पे खरीद कर महंगे पर बेचना आसान नहीं है, सस्ते पे खरीद कर महंगे पर बेचना आसान है, बट महंगे पर और महंगा करना ये बिल्कुल भी यहाँ पर ना एक बेतुकी बात हो जाती है। सो दैट बहुत महंगा हो चुका है। ये ट्रेडर्स फ्रेंडली स्टॉक है, ये जमकर ट्रेडिंग हो रही है, बजट के बाद शायद पूछे भी ना जाए। और मेरा इशारा तो सबसे ज़्यादा इधर ही जा रहा है भाई, प्रमोटर तो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, वो तो होल्ड करेंगे, वो कौन सी बिकवाली करेंगे। बट आप एफ आई एस देखिए, इतना ही अच्छा है IRFC, तो ये क्या है, ये एफ आई एस की पोजीशन यहाँ पर बढ़ी क्यों नहीं? 1.01% था 2022 दिसंबर में, 2023 दिसंबर में देखिए कोई इसको कहना नहीं चाहेगा, 1.15% ही है।
क्या पैसा एफआईएस को अच्छा नहीं लगता है क्या? सो दैट ये बात आप समझिए, आईआरएफसी कंपैरिजन जो आरईसी और पीएफसी, कल मैंने आपको बताया था कि उनके अंदर एफआईएस देखिए फोर्टी फोर्टी परसेंट तक एफआईएस की होल्डिंग है। क्या एफआईएस यहाँ पर नहीं रख सकते थे? ये क्वेश्चन मार्क बनता है। डीआईएस देखिए लगातार कम कर रहे हैं, आपके साथ ही यहाँ पर कम कर रहे हैं। 2.96% की होल्डिंग थी 2022 दिसंबर में, 2023 दिसंबर में 1.16% की होल्डिंग है। सिर्फ और सिर्फ रिटेल निवेशक बढ़ रहा है और जो निचले लेवल पर बाई कर रखे हैं वो इस चीज को एग्री नहीं करेंगे कि ये महंगा है, समझ रहे हैं ना, उनका कुछ नहीं जाएगा। लेकिन जो यहाँ पर खरीदेगा ना, आपको लग रहा है 10-15% की तेजी में यहाँ पर सब कुछ ढह जाएगा एक झटके में। तो थोड़ा सा डरना स्टार्ट करिए, डरा भी करिए। ये जो पीएसयू स्टॉक्स के अंदर तेजी है, ये भाई कुछ भी नहीं है, ये ये सिर्फ और सिर्फ स्पेकुलेशन ही है। आप स्पेकुलेशन में ही इसको गिनेंगे, किसी ने कुछ नहीं कह दिया है ना कुछ और हो गया है। जो बजट आएगा, जितना रेलवे बजट आएगा, हर साल इंक्रीमेंट होता है रेलवे बजट के अंदर। हमें देखनी होती है अर्निंग्स, अभी तक तो अर्निंग ही नहीं आई, उससे पहले स्टॉक 4 महीने के अंदर यहाँ से यहाँ हो गए। सो दैट ये रिटेल निवेशक के लिए काफी हार्मफुल रहते हैं। एंड लास्ट यहाँ पर ये तो समझ में आया कि लॉन्ग टर्म के लिए तो बिल्कुल नहीं, क्यू थ्री की अर्निंग आने दो, देख लो एक बार, जी कितना भी ये अर्न कर लेंगे ना तब भी कंफर्ट नहीं ला पाएंगे इस स्टॉक के अंदर। इससे सस्ते तो आरईसी पीएफसी है, वहां पर रिस्क तब भी यहाँ पर जो है ना बिल्कुल लो पर है, बिल्कुल लो पर इस, उन स्टॉक्स के अंदर रिस्क है इनके कंपैरिजन, और हाई डिविडेंड पे करते हैं तो वो एक डिफरेंट कैटेगरी हो गई है। उन स्टॉक्स को मैंने बोला था कि आप irfc की जगह वहां पर खरीदे, वो स्टॉक डबल हो गए ये, और वहां पर डर नहीं है, यहाँ डर ज्यादा है। ये एक तो प्राइस, टिकट साइज छोटा है भाई, एक सौ इकसठ रुपये का प्राइस है, कौन नहीं खरीदने के लिए आ जाएगा, रिटेल इन्वेस्टर बहुत आ जाता है। सो दैट कोई भी आप पीएसयू स्टॉक उठा के देख लीजिए, आज आपको यही सब कुछ दिखेगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो सबके अंदर गैप था, सब गैप फिल हो गए, सब गैप फिल हो गए। तो मेरे हिसाब से अगर यहाँ पर अगर आप देखेंगे आरएसआई कल 92 के अराउंड, 93 के अराउंड था, आज कुछ 74, 75 के अराउंड आरएसआई आ गया होगा, ठीक है, एक ही दिन में, सिंगल डे में। इसीलिए गिरावट आना जरूरी थी। कल देखिएगा अगर कोई गिरावट मिलती है 5-7% की तो फिर ये आरएसआई और हल्का पड़ जाएगा। तो यहाँ पर बजट के लिए देखिएगा, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, बजट के लिए। और बजट ट्रेडिंग में होता है और ट्रेडिंग में लॉस और गेन दोनों होंगे, तो आप अपना देख लीजिएगा, सिंपल सी बात। या जहां चाहे आप उधर यहाँ पर बाई करिएगा। ये बजट है, अगर आपको लगता है बजट के लिए, क्योंकि आप जो है डामाडोल हो गई है स्थिति इन स्टॉक्स के अंदर, क्योंकि एक बार जब पैनिक मचता है ना तो वो बहुत ही खतरनाक होता है। और आज कोई रिकवरी नहीं आई है, सबसे बड़ी बात ये है, आज कोई रिकवरी नहीं आई। तो देखा जाएगा बजट में जो इसको जैसा करना है वैसा करिए, बट लॉन्ग टर्म के लिए अभी वेट करिए, ये कोई लेवल से नहीं है खरीदने के लिए। बजट आप देखिए कि कहाँ खरीदना है। बाकी अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है उनसे भी सलाह ले लीजिए और आपका यहाँ पर जो ब्रोकर है उनसे भी। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।